नमस्कार प्यारे विद्यार्थियों, स्वागत है आपका दृष्टि आईएएस में। आज हम लोग बात करेंगे यूजीसी नेट जेआरएफ परीक्षा से जुड़ी हुई तमाम बातें कि यूजीसी नेट जेआरएफ की परीक्षा ये होती क्या है, इस परीक्षा की पृष्ठभूमि क्या है, इसको लेकर परीक्षा से जुड़ी तमाम जो सामान्य जानकारियां हैं नए विद्यार्थियों के लिए जो आवश्यक होती है, उन सभी जानकारियों को लेकर हम बात करेंगे। सबसे पहले बात कर लेते हैं परीक्षा की पृष्ठभूमि को लेकर। देखिए, आज़ादी से पहले भी चीज़ें चल रही थी। आज़ादी से पहले भी जो विभिन्न शिक्षा आयोग बने थे या समितियां बनी थी, उन्होंने भी उच्चतर शिक्षा को लेकर कुछ सुझाव दिए थे, कुछ अनुशंसाएं की थी। तो प्रक्रिया आज़ादी से पहले से चल रही है। लेकिन उसके बाद में जब भारत आज़ाद हुआ तो आज़ादी के बाद जब डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन की अध्यक्षता में एक आयोग का गठन होता है, तो वहाँ इस बात की अनुशंसाएं आती हैं कि आज़ाद भारत में उच्चतर शिक्षा को लेकर शोध को बढ़ावा देने की आवश्यकता है राष्ट्र की प्रगति के लिए। और ये भारत ही नहीं, किसी भी राष्ट्र की प्रगति के लिए अनुसंधान महत्वपूर्ण होता है। उस राष्ट्र की जो आर्थिक प्रगति है वो अनुसंधान के माध्यम से संभव हो पाती है, यानी कि अनुसंधान की उसमें बहुत महत्वपूर्ण भूमिका होती है, आप ये कह सकते हैं। ठीक है, तो 1948 में जब वो आयोग गठित होता है तो वहीं से ये सारी चीज़ें आती हैं। एक तरीके से आप कह सकते हैं कि नींव जो होती है वो डाली जाती है एक तरीके से, बात समझ पा रहे हैं। उसके बाद में औपचारिक रूप से जो हम कहते हैं यूजीसी, विश्वविद्यालय अनुदान आयोग, यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन, तो यूजीसी की स्थापना होती है, यूजीसी अस्तित्व में आता है 28 दिसंबर 28 दिसंबर 1953 को। बात स्पष्ट हो गई यहां तक की। तो यूजीसी अस्तित्व में आता है 28 दिसंबर उन्नीस सौ तिरपन को। उसके बाद में संसद भी एक अधिनियम बनाकर अपने अधिनियम के माध्यम से इसको सरकार का एक सांविधिक निकाय बना देती है। ठीक है, वो तिथि जो है, वो जो वर्ष है वो आपको ध्यान रखना है कि वो समय है 1956 का, यानी कि 1956 में संसद के एक अधिनियम द्वारा भारत सरकार का एक सांविधिक संगठन बन जाता है यूजीसी। बिंदु स्पष्ट है। तो उस समय से निरंतर शोध के क्षेत्र में अनुसंधान को बढ़ावा देने के लिए, अनुसंधान को प्रोत्साहन देने के लिए निरंतर कार्य कर रहा है। इसके अलावा उच्चतर शिक्षा को लेकर जितने भी तमाम नियमन वाली चीजें हैं, या हम ये कह दें कि गुणवत्ता के मानक निर्धारित करने हो, गुणवत्ता को बनाए रखना हो, जो मानक निर्धारित करता है यूजीसी, उनको बनाए रखने वाली जो बातें, तमाम जिम्मेदारियां किसकी होती हैं, यूजीसी की होती हैं। बिंदु स्पष्ट है। तो यूजीसी के दिशा निर्देश के अनुसार, यूजीसी के मार्गदर्शन में यूजीसी नेट जेआरएफ की जो हम परीक्षा की बात करते हैं, इस परीक्षा का भी आयोजन होता है।
बिंदु स्पष्ट है यहाँ तक का। तो तब से यूजीसी करा रहा था। अब एक प्रश्न आपके मन में आना चाहिए कि सबसे पहली बार यानी कि सबसे पहले ये परीक्षा हुई कब? जब सहायक प्राध्यापक के लिए या शोध के क्षेत्र में, अनुसंधान के क्षेत्र में नए विद्यार्थियों को बुलाने के लिए ये बात हुई कि अनुसंधान को बढ़ावा देना है, तो एक परीक्षा का आयोजन किया गया। ये परीक्षा का आयोजन कब हुआ? तो ये परीक्षा का आयोजन सबसे पहले 89-90 के दौरान हुआ। ठीक है, शुरुआत में सारे कार्य यूजीसी ने अपने अनुसार किए, स्वयं इस परीक्षा का आयोजन किया, लेकिन उसके बाद में कुछ समय बाद सीबीएसई को इस परीक्षा को आयोजित कराने की जिम्मेदारी दी गई। और 2018 दिसंबर तक, जो दिसंबर सेशन में परीक्षा आयोजित हुई थी 2018 में, उससे NTA के पास ये जिम्मेदारी गई है। तो अब हम क्या कहते हैं, NTA UGC NET JRF. बात समझ पाए? क्योंकि अब परीक्षा को आयोजित कराने की तमाम जिम्मेदारियां जो हैं वो NTA के पास हैं, नेशनल टेस्टिंग एजेंसी के पास हैं। बात समझ पा रहे हैं आप यहां तक कि ये जो आपका पाठ्यक्रम है उस पाठ्यक्रम में एक इकाई है उच्चतर शिक्षा प्रणाली, उसमें आपको बहुत विस्तार से पढ़ना होता है यूजीसी के बारे में भी और NTA के बारे में भी। यहां तक की बात स्पष्ट हो गई। तो पृष्ठभूमि को लेकर एक बिंदु स्पष्ट हुआ होगा कि परीक्षा की पृष्ठभूमि क्या है। चलिए बात करते हैं परीक्षा हेतु अर्हता को लेकर कि क्या अर्हता होनी चाहिए, किस अर्हता को अर्जित करने के बाद कोई विद्यार्थी इस परीक्षा में बैठ सकता है। देखिए, सामान्यतः जो बात है कि एक विद्यार्थी जिसने मास्टर्स कंप्लीट कर ली हो और उसमें भी उसके 55% कम से कम अंक हो, तो वो इस परीक्षा में बैठ सकता है, इस परीक्षा को दे सकता है। लेकिन एक सुविधा और है, एक सुविधा यह है कि यदि कोई विद्यार्थी अपने मास्टर्स के अंतिम समय में भी, अंतिम वर्ष में है, अंतिम सेमेस्टर में है, वो भी इस परीक्षा में बैठ सकता है। यूजीसी इस परीक्षा को पास कर लेने के बाद उसने अपने नोटिस में लिख कर दिया हुआ है कि एक विद्यार्थी जिसका मास्टर कंप्लीट नहीं है, वो यदि परीक्षा में बैठता है तो उसके पास परिणाम आने के बाद 2 वर्ष रहेंगे, आपको अपनी मास्टर कंप्लीट करनी होगी, पूरी करनी होगी। और मास्टर्स में वो जो 55% अंक वाली बात है वो लागू होगी। यदि कोई विद्यार्थी ऐसा होगा कि उसने मास्टर कंप्लीट करने से पहले परीक्षा दी, परीक्षा में उत्तीर्ण भी हो गया, लेकिन जब उसके मास्टर्स का परिणाम आया तो उसमें उसके 55% अंक नहीं थे, तो ऐसे में क्या होगा कि उसका जो परिणाम होगा वो रद्द हो जाएगा। यानी कि वो जो सहायक प्राध्यापक के लिए या हम कहते हैं जूनियर रिसर्च फेलोशिप के लिए, वो फिर अर्हता नहीं रखेगा। बात स्पष्ट हो गई। यानी कि ये जरूरी है कि आपके मास्टर्स में 55% कम से कम अंक आपके होने चाहिए और जिस विषय में आपने मास्टर्स की परीक्षा उत्तीर्ण की है उस विषय से ही आप इस परीक्षा को देंगे। बिंदु स्पष्ट हो गए यहां तक का। तो यानी कि मास्टर डिग्री आप कह सकते हैं, मास्टर्स या इसके समकक्ष भी कोई हो तो।
या इसके समकक्ष हो। तो इसमें सामान्य जो जनरल कैटेगरी है उसके लिए 55% अंक अनिवार्य हैं, होने चाहिए। इसके अलावा जो अन्य हैं, अन्य मतलब आप समझ लीजिए जैसे हम कहते हैं एससी है, एसटी है या ओबीसी है या हम कह दें पीडब्ल्यूडी है, तो इनके लिए ये अर्हता है 50%, यानी कि उनके मास्टर्स में 50% अंक होने चाहिए कम से कम। बात समझ आ गई? यानी कि मास्टर्स कंप्लीट किया हो जिस विद्यार्थी ने, उसके मास्टर्स में जो परिणाम है उसमें उसके 55% अंक कम से कम होने चाहिए। बात स्पष्ट। फिर जिस विषय से उसने अपना मास्टर्स कंप्लीट किया है उस विषय से वो इस परीक्षा में बैठ सकता है। बिंदु स्पष्ट हो गया यहाँ तक का। चलिए अब कुछ बातें आयु सीमा को लेकर भी कर लेते हैं। देखिए इसमें दो चीजें हैं, मतलब एक है नेट और एक है जेआरएफ। एक ही परीक्षा होती है, परीक्षा दोनों के लिए अलग-अलग नहीं है, एक ही परीक्षा होती है। उसी परीक्षा में से दो परिणाम आते हैं, एक होता है जो जिसमें आता है नेट जेआरएफ और एक होता है नेट। यानी कि जब परिणाम आता है उस पर लिखा होता है qualified for assistant professor only, वो होते हैं नेट, जिनका नेट क्वालिफाई होता है। एक पर लिखा आता है qualified for assistant professor and junior research fellowship, वो होते हैं जो नेट जेआरएफ हो गए। बात समझ आ गई। अब यहां नेट के लिए यदि बात की जाए तो नेट के लिए कोई आयु सीमा नहीं है, कोई आयु सीमा नहीं, ना ही प्रयासों की संख्या जैसा कुछ है कि आप इतने प्रयास ही दे सकते हैं। बात समझ पाए? वर्ष में दो बार सामान्यतः परीक्षा आयोजित होती है, आप कितने भी बार दीजिए। अब नेट के लिए कोई आयु सीमा नहीं है, जिस उम्र तक जाकर भी आप नेट क्वालिफाई कर लेते हैं, जिस उम्र तक भी आप शिक्षक बनने की योग्यता रख लेते हैं या शिक्षक बनना चाहते हैं, जिस उम्र तक जाकर आप पढ़ा सकते हैं, आप नेट की परीक्षा दे सकते हैं। बात स्पष्ट हो गई। जब हम फॉर्म भरते हैं तो वहां विकल्प होता है कि आपको केवल नेट के लिए अप्लाई करना है या नेट जेआरएफ के लिए अप्लाई करना है। बात समझ आ गई। आयु सीमा संबंधी जो बात है वो जेआरएफ के लिए लागू होती है। ठीक है, जेआरएफ के लिए जो जनरल कैटेगरी है उसके लिए अधिकतम आयु सीमा है 30 वर्ष जनरल कैटेगरी के लिए। पहले कोविड के दौरान जब साइकिल एग्जाम साइकिल जो थी थोड़ी गड़बड़ हुई थी, तो उस समय ये हुआ था कि इसमें एक वर्ष का रिलैक्सेशन दे दिया गया था कि सामान्य वर्ग के जो विद्यार्थी हैं वो भी 31 वर्ष तक इस परीक्षा को दे पाएंगे जेआरएफ के लिए।
बात समझ पाए? लेकिन पुनः जब अभी 2023 वाला जो नोटिफिकेशन आया था जून एग्जाम के लिए, उसमें ये पुनः 30 वर्ष कर दिया गया। और हमेशा जब नोटिस आता है उसमें ये लिखा रहता है कि ये आयु सीमा केवल इस परीक्षा के लिए है, जब अगली बार आता है तो पुनः वो इसी को रख लेते हैं। बात समझ पाए? वर्तमान की स्थिति क्या है कि जेआरएफ के लिए 30 वर्ष है, सामान्य कैटेगरी, जनरल कैटेगरी की यदि हम बात करेंगे तो। अच्छा, इसमें अन्य के लिए जेआरएफ की आयु सीमा, अन्य की बात करें यदि, जैसे एससी की बात कर लें, एसटी की हम बात कर लें, यदि यदि हम कह दें ओबीसी के लिए, तो इनको पांच वर्ष की छूट होती है, पांच वर्ष की छूट होती है, यानी कि ये 35 वर्ष तक जेआरएफ के लिए परीक्षा दे सकते हैं, जेआरएफ के लिए ये अप्लाई कर सकते हैं। बिंदु स्पष्ट है। इसमें एक और वर्ग है जो एलएलएम वाले विद्यार्थी हैं, या एक है जो आर्म्ड फोर्सेस वाले हैं, आर्म्ड फोर्सेस वाले हैं, उनको तीन वर्ष का रिलैक्सेशन होता है, यानी कि वो 33 वर्ष तक जेआरएफ के लिए एलिजिबल होते हैं। बात समझ पा रहे हैं? नेट और जेआरएफ में अंतर क्या है? तो मुख्यतः अंतर ये हो जाएगा कि जो नेट क्वालिफाई करते हैं उनका मुख्य ध्येय ये हो सकता है कि वो अध्यापक, सहायक प्राध्यापक बनना चाहते हैं, लेकिन जेआरएफ के लिए ये हो जाएगा कि उसको अनुसंधान करना है विद्यार्थी को, विद्यार्थी को शोध करना है। और जब जेआरएफ क्वालिफाई हो जाता है तो विद्यार्थी को शोध करने के लिए जो उसकी कुछ वित्तीय आवश्यकताएं हैं उनकी वो पूर्ति करने के लिए या उसकी आर्थिक मदद करने के लिए स्कॉलरशिप भी होती है। विद्यार्थियों के अनुसार यदि बात करें तो स्कॉलरशिप ठीक ठाक होती है, हर चार साल पे बढ़ती है। 2022 में भी उच्च स्तरीय जो बैठक है वो हो चुकी है, यानी कि वो भी बढ़ गई है। बिंदु स्पष्ट है यहाँ तक का। तो ये नेट और जेआरएफ में अंतर हो गया। नेट के लिए कुछ ऐसा नहीं है कि आप किस सीमा तक दे सकते हैं, आयु सीमा कुछ नहीं। परीक्षा पद्धति एवं शुल्क को लेकर यदि कुछ बातें कर ले तो देखिए, पहले ये परीक्षा होती थी ऑफलाइन। पहले ये परीक्षा जब सीबीएसई इसको कंडक्ट कराता था तब ये ऑफलाइन होती थी, लेकिन जब दिसंबर 2018 में पहली बार NTA ने इस परीक्षा को आयोजित कराया तब से ये परीक्षा हो गई है ऑनलाइन। ऑनलाइन हो गई है, जिसको कहा जाता है सीबीटी, कि सीबीटी मोड में, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट मोड में एग्जाम होगा। बात समझ पा रहे हैं? तो ये परीक्षा पद्धति हो गई कि वर्तमान में स्थिति ये है कि ऑनलाइन आपकी परीक्षा होती है, आपके सेंटर आते हैं, एडमिट कार्ड जब मिलता है आप उस सेंटर पर जाते हैं, कंप्यूटर पर बैठते हैं और परीक्षा देते हैं। बिंदु स्पष्ट हो गए यहाँ तक का। चलिए अब यदि शुल्क को लेकर कुछ बातें कर ली जाएं, जो फॉर्म भरने के लिए जो शुल्क होता है, तो उसमें जो सामान्य कैटेगरी के विद्यार्थी हैं उनके लिए 1150 शुल्क है, जनरल कैटेगरी के लिए 1150 शुल्क है। यदि हम बात कर लें ईडब्ल्यूएस की और बात कर लें ओबीसी के लिए, तो इन दोनों के लिए 600 रुपये शुल्क है, 600 रुपये शुल्क है ईडब्ल्यूएस के लिए और ओबीसी के लिए, इन दोनों के लिए 600 रुपये फीस लगती है।
बिंदु स्पष्ट हो गए यहाँ तक का। यदि बात कर ले एस सी एस टी की या पी एच की, उनके लिए 325 है। उनके लिए शुल्क कितना है? फॉर्म भरने की जो fees है वो 325 रुपए है। बात एकदम स्पष्ट हो गई यहाँ तक की, कोई समस्या नहीं। तो जनरल कैटेगरी के लिए 1150 fees है। ईडब्ल्यूएस जो जनरल के ही इकोनॉमिकल वीकर सेक्शन है उनके लिए और ओबीसी के लिए 600, एससी एसटी पीएच के लिए कितना है? 325 रुपए शुल्क है। बात स्पष्ट हो गई। अब अर्हक अंक को लेकर बात कर लेते हैं कि कितने न्यूनतम अंक चाहिए क्वालिफाई होने के लिए। क्वालिफाई के लिए मतलब यह है कि जैसे आपका प्रथम प्रश्न पत्र है तो उसका एक मिनिमम कुछ मार्क्स, कुछ प्रतिशत तय है कि इतने प्रतिशत मार्क्स आपके मिनिमम होने चाहिए उसको क्वालिफाई करने के लिए। उसके बाद आप मेरिट में आते हैं या नहीं आते हैं, आपका नेट जेआरएफ क्वालिफाई होता है या ना कोई नहीं होता है, वो मेरिट के ऊपर निर्भर करता है। तो इसमें क्या है, दोनों जो आपके दो प्रश्न पत्र हैं, वन और टू, इन दोनों के लिए 40% अंकों की आवश्यकता कम से कम होती है। यानी कि प्रथम प्रश्न पत्र में आपके कम से कम 40% अंक होने चाहिए और द्वितीय प्रश्न पत्र में भी आपके कम से कम 40% अंक होने चाहिए। बिंदु स्पष्ट हो गए यहाँ तक का, कोई समस्या नहीं। तो कम से कम मिनिमम की बात करेंगे तो 40% अंक चाहिए। अच्छा, ये सामान्य कैटेगरी के विद्यार्थियों के लिए बात हो गई। यदि अन्य की बात कर लेंगे आप, अन्य सभी को लेकर बात कर लेंगे तो उनके लिए 35% है। बात समझ आ गई? अन्य के लिए सभी के लिए 35% है, कोई दिक्कत यहां तक में नहीं आएगी आपको। कुछ अन्य महत्वपूर्ण जानकारी इस परीक्षा को लेकर देखिए, आपके दो पेपर होते हैं इसमें, paper one, paper two. Paper one में आपके 50 प्रश्न आते हैं, 10 यूनिट उसमें होती हैं, 10 इकाइयां दी गई हैं आपके पाठ्यक्रम में। हर प्रश्न दो नंबर का होता है। पेपर टू जो है उसमें आपके 100 प्रश्न आते हैं, 10 इकाइयां उस पाठ्यक्रम में भी हैं, 10 यूनिट वहां भी हैं और वो आपका 200 नंबर का होता है। बिंदु स्पष्ट है। अब तो ऐसा हो गया है कि एक साथ आपको दोनों पेपर मिल जाते हैं, तीन घंटे की अवधि के लिए आप बैठ जाते हैं। पहले क्या होता था कि कुछ समय दिया जाता था बीच में, यानी कि पहले एक घंटा मिलेगा आपको पेपर वन के लिए, फिर दो घंटे मिलते थे आपको दूसरे पेपर के लिए, कुछ समय होता था बीच में। बात समझ आ गई। लेकिन अब क्या है, अब एक साथ है। ठीक, इतना बिंदु स्पष्ट है। यानी कि यदि पेपर वन की बात करेंगे पचास प्रश्न है, सभी अनिवार्य हैं। पेपर टू की बात करेंगे सौ प्रश्न है, सभी अनिवार्य प्रश्न हैं। ठीक है, 2009 से एक नई पद्धति लागू की गई थी। उस समय एक तो नेगेटिव मार्किंग आई थी कुछ समय के लिए और प्रश्नों की संख्या प्रथम प्रश्न पत्र में 60 कर दी गई थी। 60 में से कोई 50 करने होते थे। 2017 के बाद फिर ये 50 हो गए, सभी अनिवार्य हो गए प्रथम प्रश्न पत्र में, और वर्तमान में भी यही क्रम जारी है।
बात समझ आ गई? वर्तमान में भी ऐसा ही है कि आपको जितने प्रश्न मिलते हैं वो सब अनिवार्य हैं। 2017 तक तीन पेपर होते थे, आपके विषय के दो पेपर होते थे, जिसमें तीसरे पेपर में आपको कुछ सवालों का जवाब लिखित रूप में भी देना होता था, सब्जेक्टिव पेपर भी होता था, ठीक है। लेकिन उसके बाद दो पेपर हो गए हैं, अभी वर्तमान में भी दो पेपर हैं। बात समझ आ रही है यहाँ तक की? तो ये कुछ अन्य महत्वपूर्ण जानकारी हो गई। 2023 में जो ये परीक्षा आयोजित हुई तो इसमें विषयों को लेकर होता है, ध्यान रखना है इस बात को कि जब नोटिस आता है, जब नोटिफिकेशन आता है परीक्षा के लिए, तो उसमें दिया जाता है कि कितने विषयों में पेपर होगा। तो अभी तिरासी विषयों में पेपर होता है। बात समझ आ रही है यहाँ तक की? तो ये मुझे पूरी उम्मीद है कि आपको यूजीसी नेट जेआरएफ की परीक्षा को लेकर एक सामान्य जानकारी एक सामान्य विद्यार्थी को होनी चाहिए, इस वीडियो के माध्यम से वो जानकारी आप तक पहुंची होगी। मिलेंगे आपसे अगली क्लास में। Till then bye bye, have a nice day.